इतिहास की दिल्चस्प कहानियों के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें लिव हिस्ट्री इंडिया चंद्रशेखर आजाद भारत के सबसे विशिष्ट करांतिकारियों में से एक थे जिन्होंने अंग्रीजी सामराज्जक को हिला कर रख दिया था मगर क्या आप जानते हैं कि यही वो जगा है जहां वो अंग्रीजों से लड़ते हुए शहीद हुए थे यह है इलाबाद या प्रियागराज शहर का चंद्रशेखर आजाद पार्क जहां उनके बलेदान की यादें आज भी जिन्दा है इतिहास से ओद्प्रोत ये सुंदर पार्क कुछ महत्वपूर्ण एतिहासिक घटनाओं का गवा रहा है दिलचस बात ये है कि इसका निर्मान इलाबाद में अंग्रीजों के शासन की एक निशानी के रूप में हुआ था पर ये पार्क उनी के खिलाफ हुए स्वतंत्रता संग्राम का एक प्रतिक बन गया आज भी इस बड़े पार्क में कई एतिहासिक समार्क मौझूद हैं जो इस थान की कहनी बया करते हैं इसे इलाबाद का सबसे बड़ा पार्क माना जाता है इलाबाद शहर से अंग्रीजों का संबंध संथ 1765 में ट्रीटी ओफ इलाबाद के तहच शुरू हुआ था इसके बाद बंगाल की दिवानी जिसमें बिहार और उडिसा शामिल थे इस्ट इंडिया कंपनी को दी गई थी और इलाबाद पर भी उनका शासन हो गया था इलाबाद में आज भी अंग्रीजों के समय के समार्क हैं चिन में से एक है ये पार्क जिसे पहले एलफेट पार्क या कंपनी बाग के नाम से जाना जाता था इस पार्क को एडिन्बर्ग के ड्यूप प्रिंस एल्फरिट की इलहाबाद यात्रा की याद में 1870 में स्थापित किया गया था 133 एकड में फेला ये पार्क 1857 के विद्रोह के बाद नश्च हुए गाउं के खंडरों पर बना गया था इस पार्क की नीव खुद प्रिंस एल्फरिट ने रखी थी जिन्हें प्रांत के ततकालीन लेफ्टरेंट गवर्नर सर्व विलियम मुईर ने अमंत्रित किया था क्या आप सोच सकते हैं कि ये पार्क अंग्रेजों के बीच एक बेहद लोग्प्रियस थलता जहां कई हाई टी पार्टियों और बैंड नाइट्स जैसे कार्यक्रमों का आयोजिन किया जाता था पर जैसा कि इसके नाम से आज़ पश्ट है ये पार्क महन स्वतंतरता सेनानी चंदर शेखर आजाद और उनकी लड़ाई का एक प्रतीग है इसी पार्क के अंदर 27 फरवरी 1931 को हिंदुस्तान सोशलिस रिपब्लिकन पार्टी के करांतिकारी आजाद ने ब्रिटिश पुलिस अधिकारियों से घिरे होने पर खुद को गोली मार ली थी उनकी बहादुरी और शहादत की याद में भारत की स्वतंतरता के बाल पार्क का नाम चंदर शेखर आजाद पार्क रखा गया इस पार्क में कई और ध्यान दिने लायक स्मारक और स्थान शामिल है चंदर शेखर आजाद की यादगार इस पार्क का एक प्रमुग हिस्सा तो है ही प्रसद इलाबाद संगराले जिसमें चंदर शेखर आजाद की पिस्तॉल भी रखी है इसी पार्क के हिस्से में मौजूर है इसके अलावा यहां कुईन विक्टियूरिया का एक बड़ा संग बरमर का समार्क है पर आज यहां उनकी मूर्ती नहीं है साथ ही कुछ अन्य अंग्रेज अधिकारियों के समार्क भी शामिल है पार्क के अंदर थौन हिल और मेन मेमोरियल एक सार्वजनिक पुस्तकाले है जो पुरानी लीपियों और किताबों के लिए पसिद्ध है पार्क में एक स्टेडियम और जिम खाना भी है आज यह स्थान परियाटकों और स्थानिय लोगों के लिए एक खास जगह है इस एक पार्क के सम्रिद विरासत से अंदाजा लगाया जा सकता है कि ये पार्क कितना महतपूर स्थान रहा होगा इलाहबाद शेहर के इतिहास के कुछ पन्यों की जहलक अगर पानी हो तो चंदर शेकर आजाद पाज जरूर आईएगा प्राइगा